रिया की जमानत पर किसी भी वक्त फैसला आ सकता है रिया को बेल होगी या जेल होगी किसी भी वक्त ये बड़ा फैसला आ सकता है सेशन कोट में रिया की जमानत पर लिखा जा रहा है बड़ा फैसला कल कोट ने फैसला सुरक्षित रखा था ड्रक्स मामले में भाई खला जेल में है रिया चकरवर्ती, रिया चकरवर्ती, शौविक चकरवर्ती और अन्य पांच पर फैसला किसी भी वक्त आ सकता है बड़ी खबर होगी क्या रिया जेल में रहेंगी या फिर बेल पर बार आएंगी क्या रिया ने जो कुछ किया है उनके कारणामे की सजा उनको मिलेगी या फिर यहां से भी बच कर निकल जाएंगी रिया चकरवर्टी पड़ी ख़बर आपको उता दे कल फैसला सुरक्षित रखाता से इस वक्त फैसला लिखा जा रहा है जिरे कंप्लीट हो चुकी है अंसी बी ने एक लंबा चोड़ा चित्हा दिया है जर्ज के सामने बताया है कैसे कैसे इन्वाल्व्मेंट था क्या-क्या इकभालिया बयान है कहा कहा कभूलनामा है अंस प्रटिलर्स के साथ कन्फरंटरेशन के उनक्र के सामने साहरे सांफ privilege ने और वहीं दूसरी तरफ रिया के वकील ने कहा है कि जबरन इक्बालिया बेयान किया गया है कोई भी साक्ष कोई भी प्रमाद नहीं मिला यानि बचने की कुछीट एक तरफ रिया की, दूसरी तरफ NCB की लंबी चौड़ी फेरिस्थ है जो बताएगी कि हाँ रिया ड्रग्स रैकेट में इन्वॉल्ड दूँगा बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सेशन कोर्ट में फैसला आना है, कुछी देर के अंदर ये तै हो जाएगा कि रिया कुसूरवार है या नहीं है जियां रिया को जेल होगी या वेल होगी इसका फैसला कुछ पलों में आ जाएगा रिया ने खुद कभूल नामा दिया था कि हाँ, उन्होंने कई बार पेडलर्स से ड्रग्स दी थी, शौविक चकरवर्थी को पैसे भी दे थे, वो पैसे शुशान सींग राजपूर के अकाउंट से निकाले गए थे, ये सब कुछ सामने है, बस इंतजार है इसी बात का, क रिया चकरवर्थी क्या अब भी जेल में रहेंगे?